दोस्तों वेलकम टू मेरा यूट्यूब चैनल Hari Technical. जो नए दोस्त देख रहे हैं, नीचे देखिए सब्सक्राइब लिखा है, उसको प्रेस कर दीजिए और दोस्तों बेल आइकन आएगा, उसको प्रेस कर दीजिएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों आज का जो मैं वीडियो लाया हूँ, जो नए मैकेनिक देख रहे हैं और जो मैकेनिक सीख रहे हैं, उनको लिए ये नॉलेज लेना बहुत ज़रूरी है कि हम लोग सीरिंज बोर्ड क्यों इस्तेमाल करते हैं और सीरिंज बोर्ड से हम लोग का क्या प्रॉफिट होने वाला है और सीरिंज बोर्ड से हम लोग कैसे पहचाने फॉल्ट, ये सब जो क्वेश्चन है ये आप लोगों को नए मैकेनिक को जानना बहुत ज़रूरी है। तो ये वीडियो मैं इस सीरिंज बोर्ड पे ही बनाया हूँ और इसको किस तरह से आप फॉल्ट पहचानेंगे वो मैं इस वीडियो में आज क्लियर करने वाला हूँ। तो वीडियो को last Tak देखिए, जानिए, समझिए, सीखिए। अब चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। मैं दो तीन ट्रिक बताऊंगा जो हम लोग का सीरिंज बोर्ड से पहचान सकते हैं। पहला ट्रिक मैं बता रहा हूँ, मान लीजिए आप कोई एलईडी चाहे कोई भी कंपोनेंट चेक करेंगे, कोई भी कंपोनेंट चेक करेंगे, जैसे ये चार्जर हो गया, ये एलईडी बल्ब हो गया, कोई भी circuit अगर आप चेक करेंगे तो मैं आपको प्रैक्टिकल थोड़ा करके दिखाता हूँ। इस circuit में कोई भी सीरिंज बोर्ड में अगर इस तरह से चेक करेंगे, मान लीजिए ये ये हम लोग का जो चार्जर है, इसी को मैं टेस्ट करके दिखाता हूँ। इसको हम लोग चेक करेंगे इस तरह से और देखिए ये बल्ब जल रहा है। ठीक है, तो आप लोगों को जो नए मैकेनिक है उन लोगों को क्या समझ में आएगा कि ये बल्ब जल रहा है और इसमें क्या है, कैसे, कुछ से समझ नहीं आएगा। जो नए मैकेनिक है उन लोगों के लिए बता रहा हूँ। इस तरह से अगर सीरिंज बोर्ड बना भी लिए नए मैकेनिक, <clears throat> इस तरह से टेस्ट करेंगे circuit में, और दोस्तों आप लोग इसको, इसको इस circuit को इसमें लाइन देंगे तो ये दोस्तों उड़ जाएगा, चाहे कुछ भी हो जाएगा, चाहे इस काम नहीं करेगा, तो कैसे पहचानेंगे। तो दोस्तों ये इसलिए मैं video को last Tak देखिए, ध्यान से जानिए, समझिए, सीखिए। ठीक है, तो देखिए कोई भी circuit अगर आप इस तरह से चेक करेंगे और आपका ये जो बल्ब है, सिरिंज वाला बल्ब, ये ग्लो कर रहा है, तो इसका ये, ये इसका मतलब है कि आपका circuit में प्रॉब्लम है। ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। अगर आप इस तरह से कोई भी circuit, कोई भी circuit अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं और इस तरह से बल्ब जलेगा तो समझिए आपका ये circuit में प्रॉब्लम है। ये तो आप प्रैक्टिकल देख लिए <clears throat> कि इसमें प्रॉब्लम है तो ये जल रहा है। देखिए इस तरह का, इस तरह से ग्लो करेगा तो समझिए इस circuit में प्रॉब्लम है। अब दोस्तों इसका circuit में प्रॉब्लम मैं बताता हूँ। इसका जो कैपेसिटर है ये फट चुका है, ठीक है, तो ये इस तरह का प्रॉब्लम आपको पता चलेगा, ठीक है। और ये देखिए इसका प्रॉब्लम, ये एलईडी बल्ब circuit है, इसमें क्या प्रॉब्लम है, ये किस तरह से जलेगा देखिएगा। ये देखिए दोनों जल रहा है, तो इसका मतलब इसमें प्रॉब्लम है। तो हम लोग का जो सिरिंज बल्ब है ये जलेगा तो समझिए कि कोई भी circuit आप चेक कर रहे हैं तो उसमें प्रॉब्लम है। तो इस तरह से आप पता कर सकते हैं। और आप डायरेक्ट लाइन में मत लगाइएगा कि कि क्यों ब्लास्ट करने का चांस रहता है, इसलिए आप सीरीज में टेस्ट किया जाता है। टेस्ट टेस्ट करने से हम लोग का ये ये हम लोग का बल्ब जलने से पता चल जाता है कि इस circuit में प्रॉब्लम है। और दोस्तों <clears throat> जब तक जब तक इस ए, इस circuit का प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा तब तक ये बल्ब जलेगा, ठीक है। तो आप लोग क्या कीजिएगा, जब तक इसमें कोई भी कंपोनेंट चेक लीजिएगा, इसका तो आईसी फॉल्ट है दोस्त, इसका तो आईसी फॉल्ट है मुझे पता है, ये आईसी ख़राब हो गया है, इसको चेंज करेंगे और उसके बाद टेस्ट करेंगे और ये बल्ब नहीं जलेगा तो circuit बिल्कुल ओके है। इस तरह से आप पता कर सकते हैं। जैसे ये चार्जर है, इसमें मैं कैपेसिटर लगा दूंगा और इसको सीरीज में फिर टेस्ट करूंगा तो ये ग्लो नहीं करेगा, तो समझिए हम लोग का ये circuit ok है। तो series board से आप लोग इस तरह से समझ चुके हैं कि क्या कैसे पता करते हैं। और दोस्तों ये लास्ट ट्रिक मैं आपको बता दूं, सीरीज में टेस्ट करने से हम लोग का ये ये होता है फ़ायदा कि जैसे ये कंपोनेंट एक ये मान लीजिए कैपेसिटर हम लोग का वीक हो चुका है और हम लोग सीरीज में देंगे तो ये फटना वाला होगा तो फट जाएगा, लेकिन नेक्स्ट वाला जो कंपोनेंट है ये बचा जाएगा। जैसे रेजिस्टेंस उड़ गया तो आगे का दूसरा कंपोनेंट नहीं उड़ेगा, ठीक है। अगर आप डायरेक्ट लगाएंगे तो ये दोनों फट चुका फट फट सकता है ज़्यादा करके, ठीक है दोस्तों। तो इस तरह से होता है series board का बारे में आप लोग समझ गए होंगे इस video के माध्यम से। तो दोस्तों ये video अगर आप लोगों को अच्छा लगा, नॉलेजेबल लगा तो video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों बेल आइकॉन दबाना मत भूलिए। Thank you for watch Hari technical, thanks.